ये बाते याद रखना हमेशा खुश रहोगे नमबर एक, अपने अंदर की छोटी छोटी कम्यों को सुधार लीजे क्योंकि एक छोटा सा सुराक भी एक बड़े जहाज के डूबने का कारण बन जाता है नमबर दो, लोगों का मुँ बंद करवाने से अच्छा है, अपने कान बंद कर लो नमबर तीन, जिन चार लोगों के बीच बैठ कर आप दूसरों की बुराई करते हैं यकीन मानिये वो चार लोग आपके उड़ते ही आपकी बुराई करते हैं नमबर चार जब अपने ही परिंदे किसी और के दाने के आदी हो जाएं तो उन्हें आजात कर देना ही बहतर है नमबर पांच आरता वो है जो शिकायते बार बार करता है और जीता वो है जो कोशिशे हजार करता है 6. याद रखना कुछ नहीं मिलता दुनिया में मेहनत के बिना मेरा अपना साया भी मुझे दूप में चलने के बाद मिला 7. अच्छी बाते पढ़ने की आदत हो तो अच्छी बाते करने की आदत अपने आप लग जाती है 8. इतने समझदार बनो कि किसी को माफ कर सको पर इतने मूर्ख मत बनो कि उस पर दुबारा विश्वास कर बैठो 9. जरूरत से जादा अच्छे बनोगे तो नीबू की तरह निचोड दिये जाओगे 10. जहां पेड़ और पानी साथ हो वहां हर्याली अपने आप आ जाती है जीवन भी यही है जहां मन की सरलता और परिवार के संसकार हो उस जिन्दगी में हर्याली अपने आप आ जाती है नमबर ग्यार है जिन्दगी में कुछ काम ऐसे भी किया करो जिनका गवाह उपर वाले के सिवा कोई और ना हो नमबर बार है भले ही जिन्दगी में अकेले रह लेना पर किसी से जबरदस्ती रिष्टा निवाने की जिद मत करना जबरदस्ती मत मांगना जिन्दगी में किसी का साथ कोई खुद चल कर आए तो उसका मज़ा ही कुछ होर है जारू में जब तक बंधन होता है तब तक वो कच्रे को साफ करती है और बंधन खुल जाने पर वो खुद कच्रा बन जाती है इसलिए सदा अपनों के साथ बंदे रहे नमबर चौदे किसी के घर जाओ तो अपनी आँखो काबू में रखो ताकि उसकी कमिया ना दिखे किसी के घर से निकलो तो जुबान को काबू में रखो ताकि उसके घर की इज़त और रास दोनों सलामत रहे नमबर पंद्रे जितना हो सके खामोश रहना ही अच्छा है क्योंकि सबसे जादा गुनाह इनसान से उसकी जुबान ही करवाती है नमबर सोले बोलने से पहले सोचो क्योंकि बोलने के बात सोचा नहीं पच्चताया जाता है नमबर सतरे किसी काम की चिंता करना ठीक है पर इतनी भी चिंता ना करो कि काम ही बिगड़ जाए नमबर अठारे ये मत सोचो कि एक महिने या एक साल में क्या हो सकता है बलकि यह सोचो कि 24 घंटे में क्या हो सकता है 19. समझदार इनसान से की गई कुछ मिंटों की बाते हजारों किताबे पढ़ने से बहतर है 20. सेवा सबकी करो पर आशा किसी से मत रखो क्योंकि सेवा का असली मूल्य इनसान नहीं दे सकता वह केवल भगवान दे सकता है वह ना कागज रखता है ना किताब रखता है फिर भी वह सारी दुनिया का हिसाब रखता है फ्रेंड्स आपको वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद